So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ who is coming new versus old. Guys, कौन आ रहा है आपकी लाइफ में? ओके, सो इस टाइम आपकी लाइफ लाइफ में कौन आ रहा है? जब भी आपको ये रीडिंग मिले आपके लिए कोई ना कोई इस रीडिंग में मैसेज होगा। ओके, सो कोई भी आप पाइल पिक कर सकते हो, और चाहे इंट्यूटिवली चाहे अपने नेम के इनिशियल्स। ओके, सो दोनों में से कुछ भी चूज कर लीजिए, आपकी विश है। सो फर्स्ट पाइल के लिए है यहाँ पे man holding a coin card, and अगर आपकी नेम के इनिशियल ए से लेके एम के बीच में आते हैं तो आपके लिए first pile. And second pile है यहाँ पे एक्शन कार्ड, और अगर आपके नेम के इनिशियल एन से लेके जेड के बीच में तो आपके लिए है सेकेंड पाइल। ओके, सो दोनों ही पाइल्स आपके सामने हैं, आप अपने अकॉर्डिंगली चूज कर लीजिए, ठीक है। सो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को फर्स्ट पाइल से। उससे पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। ओके, पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, जहाँ पे पिक लगी हुई है होम पेज पे, उसी के जस्ट नीचे। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को। सो फर्स्ट पाइल, अगर आपने man holding a coin card को पिक किया है या फिर आपके नेम का इनिशियल ए से लेके एम के बीच में आता है तो आपके लिए है फर्स्ट पाइल। ओके, सबसे पहली चीज़ तो गाइस फर्स्ट पाइल, आपकी लाइफ में कोई ना कोई अर्थ साइन के पर्सन या फिर बहुत ग्राउंडेड एनर्जीज में रहने वाले पर्सन ही आ रहे हैं। ये कोई भी हो सकता है, चाहे ये कोई लव रिलेशनशिप में हो, चाहे ये आपके career में कोलीग्स होते हैं वो हो सकते हैं, चाहे गाइस आपकी फैमिली में ही कोई पर्सन है जिससे आपकी बहुत टाइम से बात नहीं हुई है, ये वो पर्सन भी हो सकते हैं जो आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं, ठीक है। कोई न्यू पर्सन भी हो सकता है। ऑफ कोर्स हम न्यू वर्सेस ओल्ड देख रहे हैं, सो ऐसा नहीं हो सकता कि सारा पास्ट में से देख लें, no. So new versus old में हम देखेंगे। ओके, सो 43 नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है या फिर 7 नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। ऑल्सो ये पर्सन जो है बिजनेसमैन हो सकते हैं, बिजनेस माइंडेड हो सकते हैं, बिजनेस करना इनको बहुत अच्छा आता है। एंड ऑल्सो मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि ये यस, ये जो आपके पार्टनर हैं गाइस, ये चाहे गर्ल है चाहे बॉय, इसके अंदर मैस्कुलाइन एनर्जीज रहने वाली हैं and also rich abundant family से भी होने वाले हैं। ओके, एंड यही एनर्जीज गाइस मुझे यहाँ पे अभी मेन एनर्जीज दिख रहे हैं। एंड इस पर्सन की लाइफ में ग्रोथ बहुत है गाइस। ओके, सो ग्रो ये करेंगे अपनी लाइफ में। सो यहाँ पे ग्रोथ दिख रही है आपके पार्टनर की लाइफ में।
सो गाइज आज मैं अपना new टैरो डेक यूज़ करूँगी, ओके, जो मैंने मंगवाया है। I think ये बहुत कम लोगों के पास होगा यूट्यूब पे, बहुत कम लोग, ठीक है, because, uh, मुझे लगा कि यस नहीं होगा ये, है ना, ऐसे होंगे बहुत सारे, बट यस ये जो मैंने डेक मंगवाया I think एक दो लोगों के पास ही है। सो, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने तो ले लिया, है ना, मेरा दिल आया तो ऑफकोर्स क्यों नहीं, है ना। सो गाइज यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज आ रही हैं, कौन आ रहा है आपकी लाइफ में। सो, मैंने सोचा आज क्यों ना हम इसको यूज़ करें, है ना। सो ओके, Om Namah Shivay, Har Har Mahadev लिखते जाना गाइज, ओके, कमेंट सेक्शन में, एंड ऑल्सो राधे राधे, ठीक है। सो ओके, सो यहाँ पे हर्मिट कार्ड आया है guys, okay great, okay, and four of cups की एनर्जीज हैं यहाँ पे। I hope आपको कार्ड्स दिख रहे हों गाइस, है ना। एंड यहाँ पे गाइस सन की एनर्जीज हैं, great, amazing, amazing, nice, wow. So यहाँ पे five of swords, okay, sorry five of pentacles, okay, यहाँ पे nine of pentacles, great energies, okay, great, wow. Last energy है यहाँ पे किंग ऑफ स्वॉर्ड्स। कौन आ रहा है गाइज आपकी लाइफ में? Bottom of deck is eight of wands and middle energies क्या है? फोर ऑफ पेंटिकल्स, ओके। सबसे पहली चीज़ तो गाइज यहाँ पे ऑनलाइन चैटिंग, ऑनलाइन कॉलिंग, ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं, ओके। एंड सेकेंड चीज़, सो सेकेंड चीज़ गाइज जो मुझे दिख रही है यहाँ पे ऑनलाइन मिल सकते हो आप इस पर्सन को, या फिर बहुत स्ट्रेट एंड स्ट्रेट फॉरवर्डली बात करने वाले पार्टनर आपकी तरफ आ रहे हैं, चाहे ये गर्ल है चाहे बॉय, बट यस जो भी गर्ल मैस्कुलाइन एनर्जीज में है, सॉरी फेमिनाइन एनर्जीज में जो गर्ल है, मतलब गर्ल है चाहे बॉय है, बट जिसके अंदर फेमिनाइन एनर्जी में वो बिजनेस माइंडेड है, money वाइज कोई इशू नहीं है उसको। पेंटिकल्स बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, ग्रोथ यहाँ पे दिख रही है बिजनेस में, ओके। आपके आने वाले टाइम में ये जो भी पर्सन आएगा, ये भी हो सकता है ये आपकी ही एनर्जीज आ चुकी हैं और ये आपके पर्सन जो आपकी तरफ आ रहे हैं। एंड एक हो सकता है आप किसी रिलेशनशिप में हो, वहाँ पे आपको एक दूसरे से अलग जाना पड़े या कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स है, है ना, आप अपने पर्सन के ऑफर नहीं एक्सेप्ट करें because आपको I think marriage के लिए रिश्ता आ चुका है, marriage यहाँ पे दिख रही है गाइस आपके लिए, ठीक है। So marriage here, marriage is here guys. So sun card है यहाँ पे आपके लिए।
सो सन ये शो करता है गाइस आपकी लाइफ में खुशियाँ, happiness, okay, and also clarity. आपकी लाइफ में आगे आपको क्या चाहिए, सो वो सन ही शो करता है आपको, ठीक है। एंड यहाँ पे हर्मिट कार्ड है, ये शो करता है आपकी लाइफ में कि यस आपको अपनी लाइफ में ये जो पर्सन आ रहे हैं ना आपकी लाइफ में, ये थोड़ा सा अकेला रहना सीखे हुए हैं या इनको अकेले रहने में अच्छा लगता है, ये मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। अकेले रहना अच्छा लगता है, बट यस या तो ये बहुत अकेला फील कर रहे हैं, ये जो भी पर्सन आ रहे हैं इनकी लाइफ में ना इस टाइम होप है कि ये सब अच्छा होगा आगे, सब अच्छा, या ये वाइस वर्सा एनर्जीज भी हो सकते हैं, आपके मन में भी ऐसा हो सकता है, है ना। सो, आपके लिए सन की एनर्जी है तो आपके लिए लियो राशि इंपॉर्टेंट होती है, सिंह राशि इंपॉर्टेंट हो जाती है, है ना। सो, सन से वही रूल होती है एंड मून से आई थिंक चंद्रमा, है ना, मून से आई थिंक सॉरी कर्क राशि, है ना। सो, ये रूल होती है। सो ऑफ कोर्स ये अच्छी एनर्जीज दिख रहे हैं आपके पर्सन को सेविंग पर करना पसंद हो सकता है, बहुत स्ट्रिक्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्डली बात करना पसंद हो सकता है। आ, आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आ रहे हैं, इनके सामने बहुत सारी ऑप्शंस आई बट इनको वो अच्छी नहीं लगी, पसंद नहीं आई, बट आपका जो कप था इनको भेजा गया है ना, एंड आप इनको आप आपको इन्होंने एक्सेप्ट किया, ठीक है। सो, यहाँ पे गाइज यही एनर्जी है। सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स आया है, कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि यस, या तो किसी को लग रहा है आपने उनको धोखा दिया या आपको लग रहा है किसी ने आपको धोखा दिया है ना आपकी लाइफ में। सो, ये रिलेशनशिप के लिए भी हो सकता है किसी ने आपको धोखा दिया और अब आपकी लाइफ में शादी का रिश्ता आता हुआ दिख रहा है। तो आपके पार्टनर जो थे पास्ट वाले, उनको लग रहा है कि आप उनकी आ, मतलब होता है ना उनको आप धोखा दे रहे हो। सो, यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आपकी लाइफ में कोई न्यू पर्सन ही आ रहा है, पास से तो कोई नहीं दिख रहा मुझे सर। सो ऑफ कोर्स बहुत अच्छी एनर्जीज है गाइस आपके लिए। Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Leo राशि, वर्गो राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके, ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। सो, यहाँ से देख लेते हैं पहले क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए। ओके, सो कौन आ रहा है आपकी तरफ, ये पर्सन कौन है? आई थिंक थोड़ी सी उलझी हुई रीडिंग लगी मुझे ये, है ना, फर्स्ट पाइल के लिए थोड़ी सी डिफ़िकल्ट और डिफरेंट सी रीडिंग थी आज। I don't know why I feel like this कि थोड़े से मन खोया खोया है ना, जैसे किसी का हो, वो एनर्जीज दिख रही हैं। सो ओके, सो यहाँ पे आए हैं आपके लिए memories of love, six of cups की एनर्जीज हैं। सिक्स ऑफ कप्स आपको पता है soulmates को शो करता है, है ना। एंड आपकी लाइफ में कोई soulmate आता हुआ दिख रहा है गाइस आपकी लाइफ में, मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कोई ना कोई पर्सन आ रहे हैं जो आपको दिल से दिल की बात करेंगे आपसे। होप कार्ड है यहाँ पे, ओके, यहाँ पे है आपके लिए हार्मनी कार्ड। ओके, Temptations and last card is suffering in silence. Okay, and bottom of the deck guys यहाँ पे है आपके लिए मूविंग ऑन। ओके, सबसे पहली चीज़ तो ये दिख रही है हार्मनी। आपके जो पार्टनर होने वाले हैं ना, उनके साथ बहुत अच्छा रिलेशनशिप, मैंने कहा ना आपके soulmate होंगे वो। ओके, जिनसे भी आपकी शादी होगी ना, वो आपके soulmate होने वाले हैं, आपकी उनसे बनेगी बहुत। मैं यहाँ पे कुछ देख नहीं पा रही हूँ, बट कहीं ना कहीं आपको सफ़र भी करना पड़ सकता है इस रिश्ते में, साइलेंस में, अकेले में सफ़र। सो कहीं ना कहीं ऐसा फील हो सकता है आपको अकेलापन फील हो, कहीं ना कहीं साइलेंस, आप साइलेंस में आप सफ़र कर रहे हो ऐसा फील होता हुआ दिख रहा है। कहीं ना कहीं टेम्पटेशंस की एनर्जीज हैं यहाँ पे, sexual thought, sexual energy, sensual and sexual powers का इंक्रीज होना आपके पार्टनर का आपके टुवर्ड्स। सो ऐसी चीज़ें भी मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। सो जो कि आप, बट यस, आपके पार्टनर के मन में या आपके मन में होप है कि ये सब सही होगा, है ना। सन की एनर्जीज आएंगी, हैप्पीनेस यहाँ पे आपकी लाइफ में आएगी। सो ये यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स आपके लिए गाइस नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट हो सकता है, ट्रिपल सिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। फोर टाइम सिक्स आया गाइस, अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे मूविंग ऑन की एनर्जीज हैं, सिक्स नंबर से ही रूल हो रही है। सिक्स वहाँ है, I think one plus five six, and वहाँ पे भी सिक्स है। फोर टाइम सिक्स की एनर्जीज आई हैं। सो ये शो करती हैं आपकी लाइफ में love, love रिलेशनशिप हारने को शो करती हैं, ठीक है। सो ये आपको यही शो करें। एंड मूविंग ऑन, ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन आपको dark night of the soul से कहाँ लेकर जाएंगे, रोशनी में। new जगह हो सकती है, नया प्लेस जहाँ आपको जाना पड़ सकता है। सो ये एनर्जीज दिख रही हैं मुझे, ओके। एंड ऑफ कोर्स बहुत अच्छी एनर्जीज हैं, कोई यहाँ पे मुझे इशू नहीं दिख रहा है गाइज, ओके। बस थोड़ा सा ये हो सकता है कहीं आप अकेला फील कर रहे हो, कहीं ना कहीं हो सकता है आपको अकेला फील हो वहाँ, या फिर कहीं ना कहीं आप अकेले रहना चाहते हो बट नहीं रह पा रहे हो, सफ़र कर रहे हो साइलेंस में, अकेले में रहकर बैठ के रो रहे हो, या ऐसी कुछ एनर्जीज है ना जो आपके अच्छी फील नहीं हो रही हैं, टेम्पटेशंस की एनर्जीज हैं, ठीक है। सो यहाँ से मैं देख लेती हूँ क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए। ओके, सो यूनिवर्स इस टाइम आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं अपनी तरफ से। Okay guys, so it's lady Nada, heart awakening की एनर्जीज हैं। सो आपको बोला जा रहा है awaken to acceptance and divine love, give and receive in balance. So Then लेन बैलेंस में ही अच्छा लगता है, है ना। ऑफ कोर्स, अ, अगर आप फॉर एग्जांपल रिलेशनशिप में भी हो, आपको देना ज़्यादा पड़ रहा है ना एंड आप ले कुछ नहीं रहे हो। So guys it's not in balance, so आपको उसको बैलेंस में करना पड़ेगा। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Awaken to acceptance and divine love. So अपने आप को अवेकन करिए, एक्सेप्ट करिए एंड डिवाइन लव के रास्ते पे चलना स्टार्ट करिए, ठीक है। एंड आपकी लाइफ में बहुत सारे फेसेस एंड साइकिल्स आपको देखने पड़ रहे हैं। ये, ये पर्सन जो है ना आपकी लाइफ में चेंज लेकर आएगा। ब्लैक क्रो है ना यहाँ पे बैठा हुआ, सो वो आपके पितरों को भी शो कर रहा है। सो ऑफ कोर्स ये पर्सन आपकी लाइफ में अगर फैमिली वाउंड कोई क्रिएट हो रखा है ना, वो चल रहा है बहुत टाइम से, वो यहाँ ख़त्म होता हुआ दिखेगा। There is a beginning within every ending. Illusions are revealed and released. So illusions आपके लिए रिवील की जा रही हैं एंड रिलीज की जा रही हैं। एंड भगवान कृष्ण यहाँ पे आ चुके हैं। एंड राधे राधे ज़रूर लिखते ना, मैंने तो स्टार्टिंग में ही रीडिंग में बोल दिया था, तो हर हर महादेव और राधे राधे लिखते ना। आई डोंट नो ना कब भगवान जी आपकी सुन ले, है ना। And also you don't know आपकी लाइफ में कब भगवान जी ने आपकी सुन लेनी है, चाहे कोई भी बात हो आपकी, है ना। सो कृष्णा जी हैं, डिवोशन शो करिए, आपको यही बोला जाए। ट्रस्ट करो अपने स्पिरिचुअल गाइडेंस के ऊपर guys. Trust your spiritual guidance. Your commitment has been recognised. You are loved unconditionally. So आपको बहुत ज़्यादा प्यार यूनिवर्स देते हुए दिख रहे हैं। एंड ये जो भी पर्सन है ना, भगवान कृष्ण के भक्त हो सकते हैं ये, ओके। एंड महाअवतार बाबा जी हैं। ओम मंत्रा चैंट स्टार्ट करना स्टार्ट करिए गाइस, ओके। भगवान शिव एंड मैंने बोला ये भगवान शिव और कृष्ण है ना, एंड सो यहीं आ गए हैं वो। एंड आपको बोल रहे हैं कि yes your consciousness is expanding, okay, you understand the connections between all things. So आप कनेक्शंस बिठा पा रहे हो सभी चीज़ों में, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स ऑडिन आए हैं, साइकिक इंसाइट की एनर्जीज हैं। Your third eye is open, truth for what it is, and also follow your intuition. So follow करिए गाइस अपनी इंट्यूशन को। आपकी इंट्यूशन आपको क्या बोलना चाहती है उसको फॉलो करना स्टार्ट करिए। सो आपके लिए ये सबसे बड़ा मैसेज है, ओके। सो कुछ ना कुछ रीज़न होता है ना, हमें कहा जाता है कि अपनी फॉलो करिए इंट्यूशन को। So it's a reason, there is a reason behind everything. So that's the reason कि आपको ये सब चीज़ें हो रही हैं ना। आपकी थर्ड आई चक्रा ओपन हो रहा है, आपके पर्सन आ रहे हैं या उनका थर्ड आई चक्रा ओपन है, सो बहुत अच्छी बात है। उनकी इंट्यूशन बहुत हाई हो सकती है, है ना। सो मैं एक और कार्ड लेना चाहती हूँ guys, I don't know why but yes मुझे मेरा मन हुआ, आई थिंक बीच में से ले लेते हैं ना, मिडिल एनर्जीज, ओके।
सो गाइज, हाँ जी, बहुत डिवाइन को मानने वाले हैं, भगवान में मानने वाले आपके पार्टनर हो सकते हैं। डिवाइन एल्केमी है यहाँ पे। Move beyond current challenges. So आपके करंट चैलेंजेस से आगे बढ़ने की कोशिश करिए। Focus on what you desire. So focus करिए आपकी क्या इच्छाएँ हैं, क्या डिज़ायर्स हैं आपकी आपकी लाइफ में, ठीक है। सो उनके ऊपर भी फोकस करिए। एंड एमेथिस्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट क्रिस्टल हो सकता है। सो इट्स बेटर कि आप अपने पास उस क्रिस्टल को रखिएगा, ठीक है। एंड जैसे मेरे पास रोज़ क्वार्ट्स है, आप भी ऐसे ले सकते हो गाइस, ठीक है। रोज़ क्वार्ट्स के रिंग हैं, मतलब पेंडेंट्स हैं मेरे पास, बहुत अच्छे पेंडेंट्स हैं, रिंग्स हैं, ओके। एंड उनके ब्रेसलेट्स भी हैं। सो अगर आपको परचेज करने हैं, you if you want then just tell me, okay. आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर देना। एमेथिस्ट के लेने हैं, पायराइट क्रिस्टल की लेना है, ठीक है। आपको पायराइट का लाइक होता है ना, ब्रेसलेट्स लेने हैं, रिंग लेनी है पायराइट, मतलब बिल्कुल रॉ, इतनी अच्छी रिंग है, ठीक है। मैं आपको दिखा नहीं रही हूँ, आई डोंट नो वाई, मेरे पास टाइम ही नहीं होता है गाइस, ठीक है। So if you want to, uh, buy this things तो ऑफ कोर्स आप मुझे बोल सकते हो, ठीक है। सो, यहाँ पे है गाइस, कौन है ये पर्सन, ओके। हम ये क्वेश्चन देख रहे हैं एंड कब तक आएँगे ये, है ना। सो, हमारा क्वेश्चन तो मेन यही था, कब तक आएँगे ये पर्सन आपकी लाइफ में। अगर नहीं आए हैं, मैं तो यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आ चुके हैं, बिकॉज फाइव ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जीज चल रही है ना, सो आ ही चुके हैं। बट कहीं ना कहीं टू की एनर्जीज बहुत ज़्यादा हैं गाइज, आप देख सकते हो। Two of wands, two of swords, two of the moon card, दो की ही एनर्जीज यहाँ पे आपको दिख रही होंगी। सो ये शो कर रही हैं मुझे सभी चीज़ें कि यस, कन्फ्यूज़न, थोड़ी सी स्ट्रेंथ है, कन्फ्यूज़न है। <laughs> Mother of pentacles and three of pentacles, ये शो करता है कि आपके जो पर्सन हैं, आपके जो पार्टनर हैं, वो अपनी लाइफ में इस टाइम कंफ्यूज हैं, या फिर आपको लेके या फिर अपनी फैमिली को लेके कंफ्यूजन में वो हैं, ओके। सो कंफ्यूजन यहाँ दिख रही है मुझे। एंड रिच अबंडेंट फैमिली में ही यहाँ पे मुझे दिख रहा है ये पर्सन होने वाले हैं, एंड आपको भी वैसे ही रखेंगे। सो कहीं ना कहीं इंतज़ार करना पड़ सकता है किसी ना किसी चीज़ का, आपको इस पर्सन का इंतज़ार करना पड़ सकता है आपको, ओके। एंड ऑल्सो गाइज, यहाँ पे ये पर्सन आपको दो मंथ, दो दिन हो सकते हैं, दो हफ्ते हो सकते हैं, दो महीने हो सकते हैं, ओके, दो साल हो सकते हैं, आपको वेट करना पड़े इनका, ठीक है। दो साल से ज़्यादा मैं टाइम नहीं देख पा रही हूँ, so don't worry, okay. So guys, अगर आपको रीडिंग पसंद आ रही हो तो लाइक कर देना, ओके, एंड सब्सक्राइब भी कर लेना, ओके, एंड बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना, सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहे। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है तो आप मुझे सीधा डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, यहाँ फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ठीक है।
एंड अभी के लिए इतना ही guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, bye. So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning everyone. So guys, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ, who is coming in your life, new versus old. Okay, so who is coming, new versus old. So कौन आ रहा है Aapki Zindagi mein गाइस इस टाइम पे? सो मतलब जो ये टाइमिंग चल रही है ना अभी, इस टाइम कौन आ रहा है? ओके, सो आपके नेम के इनिशियल अगर एन से लेके जेड के बीच में आते हैं या फिर आपने एक्शन कार्ड को पिक किया है तो आपके लिए है second pile. Okay, so guys सबसे पहली चीज़ तो मुझे ये जो दिख रही है, सबसे पहले तो गाइस आपके ट्विन फ्लेम, अगर मैं इनको बोलूँ तो गाइस, गाइस कुछ गलत नहीं होगा। ओके, सो ये आपकी लाइफ में आ रहे हैं। आपकी लाइफ में ना ये शायद पहले भी आए होंगे, कुछ सेपरेशंस हो गई होंगी एंड आफ्टर दैट अब फिर से आ रहे हैं। ओके, बट देख लेंगे हम new आ रहा है या ओल्ड। ओके, बट यस आपकी लाइफ में गाइस कोई पर्सन आ रहा है एंड ऑफ कोर्स ये मैस्कुलाइन एनर्जीज में ही होंगे। अगर गर्ल है उसके अंदर भी मैस्कुलाइन एनर्जीज होती हैं, ओके, एंड बॉयज़ के अंदर भी होती हैं। सो दोनों ही टाइप्स की एनर्जीज हमारे अंदर पाई जाती हैं। ओके, सो जो भी मैस्कुलाइन एनर्जीज में होगा वो गाइज आने वाला है यहाँ पे एंड फेमिनाइन एनर्जीज वाला आगे आगे भाग रहा है, ठीक है। तो रेस लगी हुई है यहाँ पे दो घोड़ों की एंड ऑफ कोर्स, अ, अच्छा दिख रहा है रिलेशनशिप, क्योंकि ऑफ कोर्स ऐसे ही होना चाहिए, हमारे पार्टनर को हमारे पीछे ही आना चाहिए और किसी के पीछे जाने से अच्छा है। 17 नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, 8 नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है गाइस, है ना। एंड ये आपकी लाइफ में ग्रोथ लेकर आ रहे हैं एंड आपकी लाइफ को बैलेंस कैसे करना है ये आपको बताएँगे, ठीक है। सो बैलेंस्ड एनर्जीज आपकी लाइफ में आने वाली हैं इस पर्सन के आने के बाद। 17 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है जैसे मैंने बताया। एंड गाइज ये मेरा न्यू डेक है, okay, I love this deck. मतलब जब से आया ना मेरे को इससे प्यार हो गया। एंड ये इसके जो है ना करेक्टर्स हैं बहुत ही अच्छे हैं, मतलब मेरे को बहुत पसंद आए, देख लीजिए आप। मतलब है नॉर्मल ही डेक बट यस उसके अंदर भी अच्छे अच्छे इमेजेस, ठीक है। सो बहुत अच्छी एनर्जीज हैं यहाँ पे इस डेक में। So I love this deck, ये मेरा न्यू डेक है। यूट्यूब पे आई थिंक किसी के पास नहीं है ये, है ना, जो भी जितने भी टैरो रीडर हैं उनके पास ये नहीं होगा। आई आई नो नहीं होगा गाइस ये, है ना। अभी अभी न्यूली न्यूली लॉन्च हुआ है ये, मतलब। सो यहाँ से देख लेते हैं क्या है। Eight of swords, okay okay okay, so many cards guys, but ये नहीं लूँगी मैं। ओके, सो 3-4 कार्ड्स आए थे आपके लिए।
Oh my God, it's four of wands. Nice, wow wow wow, amazing amazing. कौन आ रहा है गाइस आपकी तरफ? एंड यहाँ पे है ace of swords, okay great. And यहाँ पे है गाइस आपके लिए star card and of course यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स की energies, okay. And last card है आपके लिए strength card, okay. So bottom of deck guys यहाँ पे लवर्स आया है and middle energies ten of pentacles. Oh my god, amazing amazing. So बहुत अच्छी एनर्जीज है गाइस। मैंने इसको ना थोड़ा छुपा लिया, आई थिंक पता नहीं क्यों यूट्यूब वाले सारे छुपाते हैं तो आ, मतलब होता है ना, मैंने देखा है कई कई रीडिंग्स में वो लोग ना ऐसे छुपा लेते हैं ऐसे कार्ड्स को, आई डोंट नो क्यों, पर, पर यस इट्स ओके। वैसे इतना तो वो वल्गर है नहीं, है ना। तो एनीवेज यहाँ पे गाइस आपके लिए क्या आ रहा है, आपकी लाइफ में क्या आ रहा है गाइस, कौन आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, ये देखना है हमें, है ना। <laughs> ओ my god. Anyways guys, यहाँ पे है आपकी लाइफ में कौन आया, new versus old. So guys आपकी शादी के चांसेस यहाँ दिख रहे, पता नहीं क्यों marriage यहाँ पे आप ना अगर कहीं स्टक थे ना बहुत टाइम से, आप चाहते थे आपकी marriage हो जाए हो जाए बस अब शादी चाहिए मुझे, अब और कुछ नहीं चाहिए, तो यहाँ पे होते हुए दिख रही है। आपके पार्टनर के साथ आपकी कम्युनिकेशन हो सकती है फ्यूचर में, बट अभी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि वो पर्सन ना आपसे या तो अभी बात नहीं करना चाहते, क्योंकि ऑफ कोर्स शादी है वो, है ना, marriage है वो, तो ऑफ कोर्स आपके पार्टनर ऐसे ही एकदम से आपसे बात थोड़ी करने लग जाएंगे। आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडी है, बट पुराने टाइम में कौन करता था ऐसे बात, है ना। सो अपने पर्सन के ऐसे शादी से पहले ऑफ कोर्स आजकल तो बहुत नॉर्मल है ये, है ना, बट यस वो चाहते हैं आपसे बात करना या आप चाहते हो उनसे बात करना, बट वो नहीं कर पा रहे हैं, है ना। सो कोई ना कोई रीज़न, ऑफ कोर्स वो गर्ल है तो वो थोड़ा करेगी, है ना, कि नहीं मुझे अभी नहीं करनी है बात, सो या जो भी है यहाँ पे वो एनर्जीज वैसे कुछ दिख रही हैं, बट येस कम्युनिकेशन हो जाएगी। कम्युनिकेशन की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं, न्यू बिगनिंग्स, नए लोगों से बातचीत, नए लोगों से मिलना, या किसी की शादी आप अटेंड करते हुए दिख रहे हो, ये भी हो सकता है। या ये पर्सन आपको शादी में मिल सकते हैं, किसी ऐसे आ, मतलब होता है ना कोई ऐसी जगह मिल सकते हैं जहाँ पे पार्टीज हो रही हो, पार्टी हो रही हो, या किसी की शादी में आप गए हो वहाँ ये पर्सन आपको मिल सकते हैं, ओके, या मिले होंगे। ओ माय गॉड वाओ, इसके नीचे वाला तो वैसे फोर ऑफ पेंटिकल्स था, बट सीधा ही ये निकला सन, ओके।
सो गाइज आपकी इच्छा पूर्ति यहाँ दिख रही है, विश फुलफिलमेंट आपकी यहाँ पे होते हुए आपको दिखेगी, ठीक है। एंड टेन ऑफ पेंटिकल्स है, तो ऑफ कोर्स ये शो करता है आपकी लाइफ में कि हैप्पी फैमिली, हैप्पी फैमिली आपकी बनते हुए दिख रही है। आपकी यहाँ तो डिज़ायर है कि आपके घर वाले, आपके फैमिली वाले ही आपकी शादी करें मिलकर, अरेंज marriage की यहाँ पे विश है आपकी, तो यहाँ पे वही होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। सो डोंट वरी, आपकी अरेंज marriage ही हो, होएगी एंड यस आपकी इच्छा पूर्ति ही होने वाले, जो आप चाहते हो, ठीक है, वैसे ही होने वाला है। बट यस फैमिली भी बहुत हैप्पी रहने वाली है इस डिसीजन से आपके। बट अभी इस टाइम आप कहीं ना कहीं तो स्ट्रक फील कर रहे हो, एट ऑफ स्वॉर्ड्स है, कहीं ना कहीं दिमाग में ही सोच रहे हो बहुत कुछ कि क्या ये पर्सन सही है मेरे लिए, क्या राइट है। ऑफ कोर्स इट्स गाइस ये सभी को होता है, है ना। अ, आपकी भी अगर शादी होगी तो आप सोचोगे ना शादी से पहले कि यार ये वाला पर्सन मेरे लिए सही है या नहीं, है ना। तो यही वो फीलिंग होती है कि, हम्म, क्या मैं कुछ राइट, अ, गलत तो नहीं कर रही हूँ या कर रहा हूँ, है ना, क्या ये पर्सन मेरे लिए राइट है या नहीं, क्या इसके लाइफ में पास्ट में कुछ ऐसा वैसा तो नहीं हुआ है, है ना। आजकल बहुत लोग, अ, डर रहे हैं इन सब चीज़ों से भी। सो इतनी ज़्यादा टेंशन मत लो, स्ट्रेस मत लो। जो होता है ना ईश्वर जो चाहते हैं, जैसे आपके कर्म होंगे या उनके कर्म होंगे वैसा ही मिलेगा, ठीक है। सो ये वो एनर्जी शो कर रही है। स्ट्रेंथ कार्ड है, स्ट्रेंथ यही शो करता है कि यस आपकी लाइफ में आ, मैं यहाँ पे यही बता पाऊँ कि यस बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथफुल आपके पर्सन हो सकते हैं या फिर आप बहुत स्ट्रेंथफुल हो सकते हो। डॉक्टर हो सकते हैं, हीलर हो सकते हैं। ये हीलर मतलब ऐसा नहीं कि डॉक्टर ही हों, हीलर है ना। हीलर गाइस हीलर भी होता है, रियलिटी वाला हीलर भी होता है जो रेकी हीलिंग के थ्रू हील करते हैं ना लोगों को, वो हो सकते हैं। या फिर मेरी तरह टैरो रीडर या बहुत सारी और एनर्जीज है ना, सो वो यहाँ पे दिख रही हैं मुझे। एंड आपके लिए Leo sign, Aquarius, Gemini, okay, and also Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo, Sagittarius, and यहाँ पे तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है। तो यहाँ पे सभी के सभी साइंस ही आगे एक तरह से पेंटिकल भी, वॉन्ड्स भी, स्वॉर्ड्स भी, एंड आई थिंक वाटर नहीं है ना, वाटर एनर्जीज यहाँ पे नहीं है आई थिंक, हाँ जी। बट यहाँ पे है गाइज, अगर मैं आपको लवर्स के नीचे दिखाऊँ ना तो यहाँ पे एस ऑफ कप्स है। ऑफ कोर्स बहुत अच्छी एनर्जीज हैं गाइज, यहाँ पे बहुत अच्छा डेक है। I love this deck, जब से आया है मैं तो इससे रोज़ अपनी रीडिंग कर रही हूँ, ठीक है। एंड आई होप आपको भी अच्छा लगा होगा ना। सो एनीवेज गाइस, दूसरा डेक से हम आपकी एनर्जीज चेकआउट करते हैं, कौन आ रहा है आपकी तरफ। मुझे यहाँ तक लगा है तो ये पर्सन गाइस, uh, new ही दिख रहे हैं मुझे, क्योंकि एस की एनर्जीज आई हैं। बट यस कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है आपको अपने पार्टनर से कमिटमेंट नहीं मिल रही थी और अब आपके पार्टनर आपकी ये इच्छा पूरी करने वाले हैं, आपकी ये विश फुलफिल करने वाले हैं, तो ऑफ कोर्स आपकी marriage यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। सो आपकी विश होगी कमिटमेंट की, ऑफ कोर्स आपको वो मिल जाएगी कमिटमेंट। तो गाइज ये वही पर्सन हो सकते हैं जो पास्ट के ही हैं, ओके। अगर नहीं तो आपकी लाइफ में कोई नहीं है तो गाइज आपकी लाइफ में न्यू पार्टनर आने वाले हैं, ठीक है। ओ my God guys, of course new beginnings are there for you. New beginnings ही होने वाले हैं आपकी लाइफ में, चाहे Old Person के साथ हो चाहे new के साथ, बिकॉज यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स है, कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ रखने के लिए बोला जा रहा है दो टू दो कार्ड्स के थ्रू, ठीक है। सो न्यू बिगनिंग्स गाइज यहाँ पे हैं, चाहे ओल्ड पार्टनर के साथ चाहे न्यू पार्टनर के साथ, एंड लाइट की एनर्जीज है तो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में बहुत सारी रोशनी आने वाली है, बहुत सारी खुशियाँ आने वाली हैं। सन मैंने आपको पहले भी दिखाया था ना, सो सन की भी एनर्जीज ये हैं, तो आपकी जो भी मैनिफेस्टेशंस है वो फुलफिल होने वाले, चाहे वो career रिलेटेड है। career अगर आप घर से ही बैठ के कोई काम करो तो ऑफ कोर्स आपको उसके थ्रू भी money अर्न आप करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में ये खुशियाँ आ रही हैं, आपकी लाइफ में ये money आ रही है, ओके। career भी आपका बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है। कुछ नई शुरुआत अगर आप अपने career में करना चाहते हो वो भी यहाँ पे दिख रही है। कोई नया काम आप स्टार्ट करना चाहते हो, नए काम में कदम रखना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे बहुत अच्छी एनर्जीज है। एंड गाइज यहाँ पे है स्पिरिचुअल यूनियन। सो आपकी यूनियन यहाँ पे होते हुए दिख रही है, ठीक है। स्पिरिचुअल यूनियन यहाँ पे आपकी होते हुए दिख रही है, आपके पार्टनर के साथ, आपके ट्रू love या फिर ट्रू पार्टनर के साथ, जो भी आपके सच में पार्टनर है ना, जो यूनिवर्स ने ढूंढे हुए हैं, उनके साथ आपकी शादी या फिर आपकी उनसे यूनियन होते हुए दिख रही है, आप उनसे मिलते हुए दिख रहे हो, ठीक है। बहुत टाइम के बाद अगर मिले हो, मिल रहे हो, तो यहाँ पे सेक्रल चक्रा और थर्ड आई चक्रा भी है। सो गाइज आपको पता होगा सेकंड और सिक्स चक्रा, सेकंड चक्रा है गाइज वो आपका इंट्यूशन को सॉरी इमोशंस को बताता है, फीलिंग्स को बताता है। एंड मैंने एक्सचेंज कर दिया ना intuition, okay. Anyways third eye chakra guys आपकी इंट्यूशन को शो करता है, आपकी इंट्यूशन है ना कैसी है कैसी नहीं है। सो ऑफ कोर्स वो गाइज कैसे uh, आप मतलब आपकी इंट्यूशन कैसे बता पाती है, वो कैसे बोल पाती है गाइज, है ना, वो आपके इमोशंस अंदर क्या चल रहे हैं। अगर आपने कुछ मैनिफेस्ट करना है थर्ड आई चक्रा के थ्रू, कुछ देखना है फ्यूचर का, तो आपके इमोशंस उस टाइम स्टेबल होने चाहिए। उस टाइम आपके इमोशंस मतलब होता है ना, जो चीज़ चाहिए उसके बारे में सोचते रहने चाहिए। तो यहाँ पे आपको वही बोला जा रहा है, चक्रास यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, चक्रास इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। आपके पार्टनर की थर्ड आई चक्रा ओपन हो सकती है, या आपके पार्टनर बहुत इमोशनली आपके लिए अवेलेबल रहने वाले हैं, ओके। बहुत प्यार केयर आपको उनके उनसे मिलने वाली है, ठीक है। And bottom of the deck यहाँ पे है हार्मनी। ओ माय गॉड, आपके पार्टनर ना गाइस बहुत प्यार करने वाले होने वाले हैं। मैं यहाँ पे हार्मनी, यहाँ पे स्पिरिचुअल यूनियन आ चुका है ना, दो कार्ड सेम टू सेम अलग अलग, मतलब होता है ना, आपकी soulmate से ही आपकी शादी के यहाँ पे चांसेस बहुत हैं गाइस आपकी सेकंड पाइल।
See this, see this guys, मैंने ऐसे देखा एकदम से मेरे हाथ में आ गया ये card. Foundation and achievements 100% आपकी marriage, पता नहीं क्यों बट यस marriage यहाँ पे आपकी होते हुए दिख रही है गाइस। डोंट वरी, जिनकी होगी ना प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता के जाना कि हाँ जी दीदी हमारी हो चुकी है शादी, अब आपने बोला था ना, बट यस आपके पास टाइम ही नहीं होगा ना शादी के बाद तो। इट्स ओके। सो एनीवेज यहाँ से देख लेते हैं गाइज, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए होगी तो आप मुझे डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम पे। एंड अगर आपको पेंडेंट्स, रिंग्स चाहिए, amethyst, pyrite, rose quartz, okay, and also so many combination bracelets are available here, okay. And trees चाहिए, अगर आपको सेवन चक्रा ट्री चाहिए, ओके, सो वो भी आप ले सकते हो। सो यहाँ से ही देख लेते हैं क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए। सो गाइज आपके पार्टनर आपको हील करने आ रहे हैं या आप उनको हील करने जा रहे हो, ऑनर योर सेंसिटिविटी। सो आप ऑनर करिए अपनी सेंसिटिविटी को, रिट्रीट करिए, अपने आप को रिचार्ज करिए, ओके, हील करिए। आपकी लाइट जो रोशनी जो है दूसरों को सपोर्ट uh, करते हुए दिख रही है, ठीक है। आपकी जो will power है वो दूसरों को भी सपोर्ट कर सकती है। यहाँ पे यही एनर्जीज हैं आपके लिए। 19 नंबर, 2 नंबर, 6 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। एंड मैजिक मैनिफेस्टिंग की एनर्जीज है, ये शो करती हैं आपको आइसिस गॉडेसेस के your dreams, visions and goals are becoming reality, okay. Stay focus, so focused रहिए। शून्य के एनर्जीज बहुत इंपॉर्टेंट। आप भगवान शिव के भक्त हो सकते हो या फिर आपके पार्टनर हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ना शून्य के एनर्जीज में जाना तो भगवान शिव ही जानते हैं, तो ऑफ कोर्स है ना। सो यहाँ पे मैजिक मैनिफेस्टिंग की एनर्जीज हैं। आप जो मैनिफेस्ट करना चाहते हो करो, आपको टेंशन नहीं लेनी। मदर मैरी आई हैं, लव एंड पीस के ऊपर फोकस करने को बोल रहे हो तो कर लो, है ना। Let go of the need to be right, choose peace. Mother healing is possible at this time. So mother healing आपके लिए पॉसिबल है इस टाइम पे। एंड यहाँ भी आपको 1111 बहुत दिख सकता है, 1111 आपको दिखता है तो यहाँ पे बोल, बोला जा रहा है आपको आर्केंजल माइकल। सो गाइस यहाँ पे आपको आर्केंजल माइकल अगर दिख रहे हैं तो ट्रस्ट करना सीखो हेवन के ऊपर, ओके। या फिर आपके मन में विचार आता है आर्केंजल माइकल आपको मतलब कुछ मैसेज देना चाहते हैं, ओके। सो वो आपके ट्विन फ्लेम या फिर soulmate के बारे में कुछ ना कुछ बताना चाहते होंगे, ठीक है। एंड डरना मत, हर किसी के साथ ही एक एंजल रहती है, ठीक है, एक या दो या तीन जो भी है, हर एक पर्सन के साथ आज भी खड़े हैं वो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप भगवान को नहीं मानते तो आपके साथ नहीं होंगे, नो, सबके साथ उनके एंजल्स होते हैं, ठीक है। सो, आप चाहे इनको भगवान के दूत समझो, चाहे कैसे भी, बट ये होते ही हैं। सो गाइस यहाँ से देख लेते हैं आप किस टाइम आएंगे गाइज? अगर ये पर्सन अभी नहीं आए हैं ना तो किस टाइम आपको देखने को मिल सकते हैं ये पर्सन? ओके, सो यहाँ पे स्ट्रेंथ कार्ड है फर्स्ट। सो ये शो कर रहा है कि यस आपकी लाइफ में ये पर्सन जो होने वाले हैं ये गाइस, uh, विद इन 9 मंथ्स या फिर 9 डेज भी आ सकते हैं, ठीक है। 9 दिन भी आपको लग सकते हैं। 9th और 10th मंथ आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, ठीक है। एंड ऑल्सो गाइज ये पर्सन आपको विद इन 21 डेज भी मिल सकते हैं, ठीक है, या फिर 29 डेज, या फिर आपके लिए जैसे मैंने बताया आपको 11 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। यहाँ पे 6 ऑफ, uh, स्वॉर्ड्स है। सो यहाँ पे बहुत अच्छी एनर्जीज आई हैं। अगर मैं यहाँ पे एनर्जीज देखूँ ना तो गाइज यहाँ पे बहुत बेस्ट एनर्जीज आई हैं। ये पर्सन जो होने वाले हैं ना आपके, ये आपको बहुत ज़्यादा प्यार, लव, केयर, स्ट्रेंथ फील करवाने वाले हैं। हैप्पी फैमिली आप दोनों की बनने वाली है यहाँ पे। ओके सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe and God bless you everyone. And guys also ये एमेथिस्ट गिरा ना वॉन्ड, तो ऑफ कोर्स गाइज इसकी यही है कि यस अभी आपको एनर्जी सेंड कर रहा है, क्योंकि उसके पॉइंटर्स जो होते हैं ना अगर वो गिर जाएं तो वो आपकी इसकी तरफ ही एनर्जीज आएंगी, ठीक है, उसकी एमेथिस्ट की। सो, बहुत सारी हीलिंग आपको प्रोवाइड करते हुए दिख रहे हैं मेरे एंजल्स। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। Bye guys.